आईपियल में आज भी गूंजता है शोर धोनी वन्स मोर मैच कहीं भी हो जल्वा धोनी का ही होता है भौकाल ऐसा कि विदेशी महिला भी दंग रह गई कौन है ये विदेशी महिला जो माही की हो गई फैन महेंद्र सिंग धोनी एक ऐसे खिलाड़ी है जिनकी उम्र 42 साल हो गई और अंतराश्ट्य क्रिकेट से सन्याज भी ले चुके हैं लेकिन इसके बावजूद ना तो धोनी का जल्वा कम हुआ और ना ही मैदान में गूंचते धोनी धोनी के शोर में कोई कमी आई साल 2004 में अपने अंतराश्ट्य करियर की शुरुआत करने वाले धोनी के लिए 20 साल बाद भी दर्शकों में वही दीवान की नजर आ रही आज भी धोनी जब मैदान में उतरते हैं तो दर्शक मुबाइल की टॉर्च जला कर ऐसा माहौल बना देते हैं कि जैसे मानो सितारों के जहां में कोई सूपर स्टार कदम रख रहा हो और जब चौकिये छकों की बोचार करते हैं तो चारों तरफ से एक ही आवाज आती है धोनी धोनी कुछ ऐसा ही हुआ 19 अप्रेल को जब लखनों सूपर जाइंट्स के खिलाफ वे मुकाबले के दौरान महेंदर सिंग धोनी बल्लेबाजी के लिए मैदान में उतरे उन्होंने जैसे ही मैदान में कदम रखा चारों और धोनी धोनी का ऐसा शोर गुंजा की साउथ अफरिका के पूर कैप्टन क्विंटन डिकॉक की पत्नी साशा डिकॉक भी दंग रह गई नरसा साउथ अफ्रिका के पूर्व कप्तान क्विंटन डिकॉक आईपियल में लखनो सूपर जायंस की ओर से खेलते हैं इसलिए 19 अप्रेल को चेन्नाई सूपर किंग्स के खिलाफ मैच के दोरान डिकॉक की पत्नी भी मैदान पर ही मौजूद थी इसी दोरान जब महिंदर सिंग धोनी हाथ में बल्ला लेकर मैदान में उतरे तो मैदान से उठता धोनी धोनी का शोर साशा डिकॉक की स्मार्ट वाच में रिकॉर्ड हो गया जिसे उन्होंने इंस्टरग्राम की स्टोरी में लगाते हुए लिखा जब धोनी बैटिंग करने उतरते हैं इस कैप्शन के साथ साशा डिकॉक ने स्मार्ट वाच की जो तस्वीर पोस्ट की उसमें लिखा था इस शोर भरे वातावरण की वजह से साउंड लेवल 95 डेसिबल के स्तर को छू चुका है दस मिनिट तक यही स्तर बरकरा रहा तो अस्थ्याई रूप से बहरा बना सकता है स्मार्ट वाच में दी गई ये वार्निंग बता रही है कि लखनो के इकाना स्टेडियम में धोनी धोनी के गूंचते शोर की वजह से कैसे हालात हो गए थे यही हैं धोनी का जादू जिनके मैदान में कदम रखते ही चारों और धोनी धोनी का शोर सुनाई देता है और जब उन्होंने नौ गेंदों में ही 311 के स्ट्राइक रेट से 2 चकों और 3 चौके के साथ 28 रनों की पारी खेली तो सोची उस वक्त मैदान में कैसा माहौल रहा होगा यही है माही मैजिक जो आज भी बरकरार 42 साल की उम्रों और अंतराष्ट्र क्रिकेट से सन्यास के बावजूद धोनी के लिए जुस तरह का सम्मान, शोर और दर्शकों में ऐसी दिवान की देखने को मिलती है इससे पहले शायद ही किसी खिलाडी के लिए देखी गई होगी बात यहीं खत्म नहीं होती क्विंटन डिकॉक की पतनी साशा डिकॉक तो धोनी के लिए दर्शकों के दिवानगी देखकर हैरान थी ही LSG के लिए ही खेलने वाले निकोलस पूरन तो यहीं देखकर हैरान रह गए कि धोनी की एक जलक पाने के लिए सडकों पर लंबी लाइन लग गई थी जिसके एक वीडियो पोस्ट करते हुए खुद निकोलस पूरन ने लिखा वेल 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 वी नो हूँ वास इन टाउन माही आप भी देखिए वो वीडियो कैसे लोग धोनी को देखने के लिए सडक के किनारे लाइन लगाए हुए कि आप ब देखिए रुद एल वेल वेले लुद वेले लेले के लीडियो कैसे लोग लग भी यिए यद खूब कान स्थाख गारी कि देखिए भी भी वेले वेजिए बनाव खुद एल करते हुए धोनी के दीवानों की लिस्ट में देश के दिग्ग जुद्योगपती आनंद महिंद्रा का नाम भी शुमार है उन्होंने तो धोनी की तारीफ में यहां तक कह दिया था मुझे एक ऐसा खिलाडी दिखा दीजे जो अवास्तविक अपेक्षाओं और दबाव के बावजूद इतनी तेजी से आगे बढ़ रहा हूँ आज मैं तो बस इसलिए शुक्र गुजार हूँ कि मेरा नाम महिंद्रा है ये बात आनंद महिंद्रा ने उस वक्त लिखी थी जब धोनी ने 14 अपरेल को मुंबाई इंडियन्स के खिलाफ 500 के स्ट्राइक रेट से महस चार गेंदों पर ही तीन छक्कों के साथ 20 रंट ठोक दिये थे धोनी के इस छोटी सी पारी ने महिंद्रा का इस कदर दिल जीत लिया कि उन्होंने यहां तक कह दिया कि मैं तो शुक्र गुजार हूँ कि मेरा नाम महिंद्रा है जिसमें माही नाम आता है ऐसे महान क्रिकेटर के बारे में आपका क्या कहना है अपनी राए हमें कमेंट कर जरूर बताएं आपका क्या कहना है आपका क्या सहीं हमेंगर में तक शरूर करपखी सहीं हूँ है